नमस्कार, सुलगता सवाल में आपका स्वागत है और मैं हूं आपके साथ साइमा। लोकसभा चुनाव से पहले ही कांग्रेस के लिए उल्टी गिनती शुरू हो चुकी है, क्योंकि कोई भी ऐसा दिन नहीं गुजर रहा है जिस दिन कांग्रेस के लिए कोई बुरी खबर ना आई हो। एक तरफ Congress Party में नेताओं को पार्टी छोड़ने का सदमा लगा हुआ है, तो वहीं दूसरी तरफ कर्नाटक में एक के बाद एक झटके कांग्रेस को लग रहे हैं। कांग्रेस ने कर्नाटक में सरकार तो बना ली है, लेकिन सरकार को चलाने में कांग्रेस बुरी तरह से फेल साबित होती हुई नजर आ रही है। अब एक ऐसा झटका कांग्रेस को लगा है जिसने कांग्रेस के लिए चारों तरफ से मुसीबतों को बढ़ा दिया है, जिसको लेकर कई तरह के सवाल भी सुलग रहे हैं। क्या कर्नाटक में गिरेगी कांग्रेस सरकार? क्यों जनता को धोखा दे रही है कांग्रेस? कर्नाटक में राहुल के लिए क्या है नई मुसीबत? CMSiddharmaiah को क्यों भेजा गया सम्मन? कर्नाटक के मुख्यमंत्री Siddaramaiah, उनके डिप्टी सीएम DK Shivakumar और कांग्रेस नेता राहुल गांधी को पिछली भाजपा सरकार के खिलाफ Congress Party की तरफ से लगाए गए आरोपों को लेकर अदालत ने सम्मन जारी कर दिया है। Congress Party ने बीजेपी सरकार पर 40% commission लेने का आरोप लगाया था और इन आरोपों के जवाब में Congress Party ने पिछले साल कर्नाटक विधानसभा चुनावों के दौरान बीजेपी सरकार पर हमला करते हुए एक अभियान भी शुरू किया था। कांग्रेस ने इस अभियान में पे सीएम स्लोगन वाले पोस्टर और एक क्यूआर कोड शामिल था, जो यूजर्स को 40% सरकार नामक वेबसाइट पर ले जाता था। Congress Party ने दावा किया कि बीजेपी सरकार ने 40% commission रेट को मॉडल बना दिया था। बीजेपी की कानूनी इकाई के एक वकील विनोद कुमार ने अभियान को लेकर कांग्रेस नेताओं के खिलाफ शिकायत दर्ज कराई, जिससे अदालत ने सम्मन जारी किया है। कर्नाटक हाईकोर्ट ने राज्य सरकार को 6 सप्ताह के भीतर आरोपों की जांच पूरी करने का भी निर्देश दिया है। भाजपा नेता प्रहलाद जोशी ने हाल ही में कांग्रेस सरकार की आलोचना करते हुए कहा कि वो कथित 40% की बजाय 50% commission लेते हैं। ये टिप्पणी तब सामने आई जब कांग्रेस नेता बी शिवरामू ने अपनी ही पार्टी पर भ्रष्टाचार का आरोप लगाते हुए दावा किया कि कांग्रेस सरकार के अधीन स्थिति बद से बदतर हो गई है। कांग्रेस नेताओं के लिए नई मुश्किल। कर्नाटक में कांग्रेस की सरकार मंदिरों से टैक्स लेने वसूलने को लेकर पहले से ही बीजेपी के निशाने पर है। अगर इस मामले में कोर्ट में कार्रवाई आगे बढ़ती है तो लोकसभा चुनावों से पहले कांग्रेस नेताओं को नई मुश्किल का सामना भी करना पड़ सकता है। कोर्ट ने कांग्रेस नेता राहुल गांधी, राज्य के मुख्यमंत्री Siddaramaiah और उप मुख्यमंत्री DK Shivakumar को सम्मन भेजा है।
DK Shivakumar चुनावों के वक्त भी कर्नाटक कांग्रेस के अध्यक्ष थे और उन्हीं की अगुवाई में विधानसभा चुनाव भी लड़ा गया था। कर्नाटक में कांग्रेस लोकसभा चुनाव लड़ने की तैयारी के साथ आगे बढ़ रही है और बीजेपी ने पूर्व प्रधानमंत्री एच डी देवगौड़ा की पार्टी से गठबंधन कर लिया है। इतना ही नहीं, दूसरी तरफ उत्तराखंड की अगर बात करें तो उत्तराखंड के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता हरक सिंह रावत को पीएमएलए के तहत ईडी ने सम्मन भेजा है, जिसके बाद उनकी मुश्किलें काफी ज्यादा बढ़ती हुई नजर आ रही हैं। बता दें कि वन विभाग की जमीन पर अवैध कब्जे और पेड़ काटने के मामले में ईडी ने पीएमएलए के तहत हरक सिंह रावत को समन जारी किया है और 29 फरवरी को पूछताछ के लिए बुलाया है। इसके साथ ही हरक सिंह रावत की बहू को भी ईडी ने समन किया है। बहू से 7 मार्च को पूछताछ की जाएगी। आपको बता दें कि बीते दिनों पहले ईडी की टीम ने हरक सिंह रावत के ठिकानों पर ताबड़तोड़ छापेमारी की थी, जो कई घंटों तक चली थी। उस वक्त बताया गया कि टीम अपने साथ अलमारी खोलने के लिए कुछ विशेषज्ञों को लेकर भी पहुंची थी। इतना ही नहीं, आपको ये भी जानना जरूरी है कि उत्तराखंड के पूर्व मंत्री पर दर्ज ये मामला तब का है जब वो राज्य में वन मंत्री थे। उत्तराखंड के पूर्व मंत्री और कांग्रेस नेता Harak Singh Rawat Corbett tiger reserve में अवैध निर्माण के मामले में फंसे हुए हैं। पिछले साल अगस्त में ही विजिलेंस विभाग ने भी उनके खिलाफ कार्रवाई की थी। आपको ये भी जानना जरूरी है कि हरक सिंह रावत कांग्रेस से पहले बीजेपी में थे। 2022 में पार्टी विरोधी गतिविधियों की वजह से उनको बीजेपी से निकाल दिया गया था। पिछले विधानसभा चुनाव से पहले वो कांग्रेस में शामिल हो गए थे और 2022 विधानसभा चुनाव से पहले हरक सिंह रावत के साथ ही उनकी बहू अनुकृति गोसाई भी कांग्रेस में शामिल हो गई थी। उन्होंने कांग्रेस के लिए चुनाव में स्टार प्रचारक के रूप में भी काम किया और साल 1991 में हरक सिंह रावत सबसे कम उम्र के मंत्री बने। इतना ही नहीं, कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष राहुल गांधी मणिपुर से मुंबई तक भारत जोड़ो यात्रा पर हैं। राहुल गांधी की यात्रा पूर्वोत्तर से निकलकर उत्तर भारत तक पहुंच गई है, लेकिन असम में हुई एक घटना को लेकर कांग्रेस के पूर्व अध्यक्ष अब मुश्किल में पड़ते हुए नजर आ रहे हैं। दरअसल न्याय यात्रा के गुवाहाटी में प्रवेश करते वक्त झड़प के मामले में असम पुलिस एक्शन में आ गई। असम पुलिस की सीआईडी ने इस मामले में पूछताछ के लिए कांग्रेस के कई नेताओं को नोटिस भी दिया है। असम पुलिस सीआईडी ने इन नेताओं को सम्मन जारी कर गुवाहाटी के उलूबारी स्थित सीआईडी पुलिस स्टेशन में पूछताछ के लिए तलब भी किया है। जिन नेताओं को नोटिस दिया गया है उनमें राहुल गांधी और केसी वेणुगोपाल के साथ ही कुछ स्थानीय नेताओं के नाम भी शामिल बताए जा रहे हैं। कांग्रेस विधायक जाकिर हुसैन सिकदर और गुवाहाटी शहर कांग्रेस के महासचिव रमेन कुमार शर्मा को भी पूछताछ के लिए तलब किया गया है। इतना ही नहीं, असम पुलिस की सीआईडी की तरफ से जारी सम्मन में राहुल गांधी और कांग्रेस के बाकी नेताओं से पूछताछ के लिए 23 फरवरी को पेश होने के लिए कहा गया था। इन सभी से 23 फरवरी को साढ़े ग्यारह बजे तक सीआईडी दफ्तर पहुंचने के लिए कहा गया था और असम पुलिस के अधिकारियों का कहना है कि सीआरपीसी की धारा इकतालीस ए के तहत नोटिस जारी किया गया था और मामले की जांच की जा रही है। हम बाकी लोगों की भूमिका की भी जांच कर रहे हैं। गौरतलब है कि इस पूरे मामले में राहुल गांधी के साथ ही केसी वेणुगोपाल, जितेंद्र सिंह, जयराम रमेश, श्रीनिवास बीवी, कन्हैया कुमार, गौरव गोगोई, भूपेन कुमार बोरा, देवव्रत सैकिया के साथ ही बाकी नेताओं के भी नाम शामिल हैं। आपको जानना जरूरी है कि राहुल गांधी की भारत जोड़ो न्याय यात्रा का असम चैप्टर हंगामेदार रहा था और असम में कई बार कांग्रेस कार्यकर्ताओं और पुलिस प्रशासन के बीच में गर्मा-गर्मी भी देखने को मिली थी। असम से लेकर हरियाणा तक कांग्रेस अब बुरी तरीके से फंसती हुई नजर आ रही है, क्योंकि 31 जुलाई को नूंह में जलाभिषेक यात्रा के दौरान हुई हिंसा में शामिल आरोपितों को उकसाने के आरोपित फिरोजपुर झिरका विधानसभा क्षेत्र से कांग्रेस के विधायक और अन्य आरोपितों पर कड़ा शिकंजा कसने की तैयारी हो चुकी है। घटना के 8 महीने बाद पुलिस ने मामन और बाकियों के खिलाफ गैर कानूनी गतिविधियां निषेध कानून यानी यूएपीए की धारा जोड़ी है। इसके बाद जमानत पर चल रहे मामन को एक बार फिर से जमानत के लिए अदालत जाना पड़ेगा। 2 अप्रैल को अदालत में सुनवाई होनी है, जिसमें दोनों पक्ष की दलील सुनने के बाद अदालत फैसला लेगी। एसआईटी ने ठोस सबूत दिए तो जमानत मिलने की संभावना कम नजर आ रही है। इतना ही नहीं, अदालत पेशी के दौरान मामन को गिरफ्तार करने के आदेश देकर आगे की जांच राष्ट्रीय जांच एजेंसी एनआईए को भी दे सकती है। प्रदेश सरकार अधिसूचना जारी करने के बाद जांच एनआईए से कराने की सिफारिश करेगी और पहले से ही दर्ज 4 एफआईआर में पुलिस ने गैर कानूनी गतिविधियां नियम कानून यूएपीए की धारा जोड़ी है, जिससे आरोपितों की मुश्किलें भी बढ़ गई हैं। इस धारा के जुड़ने से नूंह हिंसा का मामला एक बार फिर चर्चाओं में है। हिंसा को लेकर पुलिस ने गुरुग्राम पुलिस के 2 गृहरक्षी यानी होमगार्ड और एक बजरंग दल के कार्यकर्ता की हत्या सहित साइबर थाने में आगजनी को लेकर 3 एफआईआर दर्ज की थी। एक बड़कली चौक पर हुई हिंसा को लेकर नगीना थाने में एफआईआर नंबर 149 दर्ज की गई थी, जिसमें मामन पर हिंसा करने वाले आरोपितों को उकसाने का आरोप लगा। 15 अप्रैल 2023 को एसआईटी ने गिरफ्तार किया था और एक महीने तक न्यायिक हिरासत में रहने पर विधायक को जमानत मिली थी। नूंह में हुई हिंसा में 6 लोगों की हत्या हुई थी और 100 से ज्यादा वाहनों को आग लगा दी गई थी। हिंसा के बाद स्थिति सामान्य करने के लिए एक महीने तक कर्फ्यू तक लगाना पड़ा था और नई धारा जोड़ने को लेकर पुलिस की तरफ से कोई भी अधिकारी अपना मुंह खोलने को तैयार नहीं है। वहीं मामन खान की अधिवक्ता ताहिर खान ने कहा है कि एसआईटी ने फिर से जांच कर रिपोर्ट बनाकर यूएपीए की धारा लगाई है और हमने केस के स्टेटस रिपोर्ट से पता चला है कि एसआईटी की तरफ से कोई जानकारी नहीं दी गई। 2 अप्रैल को रिपोर्ट को लेकर बहस होगी और हमें उम्मीद है कि अदालत सबूत को देखकर आगे का फैसला लेगी। एसआईटी पहले की जांच में सबूत नहीं दे पाई थी और यूएपीए की धारा आतंकी गतिविधियों पर लगाई जाती है, जबकि इस दंगे का कोई भी आतंकियों से जुड़ा कोई साक्ष्य नहीं है। इन तीनों ही मामलों में 30 से ज्यादा आरोपित हैं। ओसामा, तौकीफ, मुस्लिम सहित कई न्यायिक हिरासत में हैं, वहीं बाकी पुलिस की गिरफ्त से बाहर हैं। तीनों मामलों की आगामी सुनवाई 20 मार्च और 22 मार्च को होनी है और संसद ने उन्नीस सौ सड़सठ में गैर कानूनी गतिविधियां रोकथाम अधिनियम यूएपीए को बनाया था। हालांकि 2004, 8, 12 और 19 में इस कानून में बदलाव किए गए, लेकिन 2019 के संशोधन में इसमें कठोर प्राविधान भी जोड़े गए। इसे आतंकवाद के खिलाफ देश की एकजुटता और अखंडता को मजबूती देने वाला कानून बताया गया। 2019 के संशोधनों में एक महत्वपूर्ण बात यह भी है कि इस कानून के तहत सरकार किसी संगठन या संस्थाओं को ही नहीं बल्कि किसी व्यक्ति विशेष को भी आतंकी घोषित कर सकती है। यानी कुल मिलाकर अगर देखा जाए तो Congress Party कर्नाटक से लेकर हरियाणा तक बुरी तरीके से फंसती हुई नजर आ रही है। आपका क्या मानना है कमेंट करके जरूर बताइए। फिलहाल के लिए इतना ही, बाकी तमाम खबरों के लिए आप बने रहिए capital TV के साथ। नमस्कार।